एकता कपूर का नया रियलिटी शो लॉकअप जल्द ही MX player और ALTBalaji पर शुरू होने जा रहा है। इसमें एक्ट्रेस कंगना रनौत होस्ट करेंगी। 27 फरवरी से 24x7 दिखाए जाने वाले इस शो में कौन कौन नजर आएगा, इससे पर्दा उठना शुरू हो गया है। मेकर्स ने पिछले दिनों 3 कंटेस्टेंट के प्रोमो रिलीज किए थे। हालांकि उनमें किसी भी कंटेस्टेंट का चेहरा नहीं दिखाया गया था, लेकिन अब मेकर्स ने एक नया प्रोमो शेयर किया है जिसमें एक्ट्रेस Nisha Rawal को दिखाया गया है। इस तरह Nisha Rawal लॉकअप की पहली कंफर्म कंटेस्टेंट बन गई हैं। काफ़ी समय से इस बात पर संशय बना हुआ था कि कंगना रनौत के इस शो का हिस्सा कौन होगा। हर किसी के मन में सवाल था कि आखिर इस शो का हिस्सा बनने की हिम्मत कौन करेगा, लेकिन अब वो हिम्मत एक्ट्रेस निशा रावल ने दिखाई है। निशा लॉकअप की पहली कंफर्म सदस्य बन चुकी हैं। निशा रावल एक पॉपुलर टीवी एक्ट्रेस हैं। पिछले साल यानी 2021 में वह तब सुर्खियों में आई थी जब उन्होंने अपने पति और एक्टर करण मेहरा पर घरेलू हिंसा और मारपीट करने का आरोप लगाया था। निशा रावल ने करण मेहरा के खिलाफ पुलिस में शिकायत भी दर्ज करवाई थी, जिसके बाद एक्टर को गिरफ्तार भी कर लिया गया था। हालांकि कुछ घंटों बाद करण मेहरा जमानत पर रिहा हो गए। निशा और करण मेहरा ने एक दूसरे पर संगीन आरोप लगाए थे। फिलहाल दोनों का तलाक का केस चल रहा है। Bollywood और एंटरटेनमेंट की खबरों को देखते रहिए ABV entertainment.